नमस्कार दोस्तों कैसे आप सभी उमीद करता हूं आप सभी पहले की तरह अच्छे ही होंगे आज मैं पवन आप लोगों के लिए लेकर रहा हूं फिर से एक मज़ेदार वीडियो जिसमें मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग जो अपना यूटूब इस्टूडियो का जो अप्लिकेशन होते हैं उसे कंप्लीट सीख सकते हैं यह वीडियो थोड़ी लंबी होने वाली है तो आप लोग इसे एंड तक देखते रहे हैं तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं करना है अपने मोबाइल के प्ले स्टूडियो को डाउंलोड कर लेना है और उस आड़ी से लोगिन करना है जिससे आपने अपना यूटूब का चैनल बना रखा है उसके बाद में कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा आप लोगों के सामने तो जिसके अंदर मैं आप को बता देता हूं complete कि क्या क्या option आते हैं और जो यूटूब studio है अपन क्यों यूज लेते हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ पे corner के अंदर right side के अंदर three line मिल गई होगी महाँ पे आप लोगों को क्लिक कर दिना है महाँ पे आप लोग डेस बोर्ड का option आप लोगों को मिल जाएगा यह already इस पर click है तो dashboard में दिखा देता हूं आप लोगों के कि यह जो आप लोगों के सामने जिस भी वीडियो का interface open हो रहा है वह आप लोगों का dashboard होता है जिसके अंदर आप लोगों के जो subscriber और जो व्यूज होते हैं और वो उस्टाइम होता है वह सारे आप लोगो को यहां पर show होते हैं और किस वीडियो से आप लोगों ने यह व्यूज लिये हैं वह भी complete आप लोगों जो लास्ट वाली जो आपने रिसेंट्ली जो वीडियो अप्लोड की होगी वह वीडियो यहां पर आप लोगों को show होगी तो इसके बाद में बात करता हूं नीचे आ आपने आज तक वीडियो अप्लोड की हैं वह सारी आप लोगों को मिल जाएगी और जो भी वीडियो आपने लाइव अप्लोड किये वह भी आप लोग यहां पर एक सकते हैं मैंने कोई भी लाइव वीडियो नहीं बनाई है तो यहां पर कुछ भी नहीं है इसके बाद में अपिलोड के अंदर जो वाला ओ प से इसके अंदर में बता दू आप लोगों को जी से मेरी वीडियो क्यа है सीरियल वाई चल रही है जैसे मैं अप्लोड करता हूं दो दिन-तिन दिन आप लोग देख सकते हैं मेरे को क्या करना है कि मेरी जो वीडियो सबसे ब्लाधte grow हुई है वह मेरे कोच चेक करना है तो आप लोग short way के अंदर जाएंगे उसके अंदर आप लोग most views पर click कर देंगे तो आप को के सामने क्या होगा कि आपकी जो भी वीडियो ज्यादा रेंक होगी या जिसके उपर बोल सकते हैं ज्यादा व्यू जाए होंगे उसके उपर वह वीडियो आप लोगों को यहाँ पर शो हो जाएगी उसके बाद मैं बात करता हूं सेकंड वाले ऑप्शन वीजिबिलेटी के लिए तो इसके अंदर विजीबिलेटि एगर ने कोई वीजीबिलेटि जैसे अगर मेरी सारी वीडियो पब्लीक अगर wonderful ने रखकर में private रखता हूं या अनलिष्ट एस रखता हूं तो उस परकार से हो सकती है जैसे में public पर क्लिक करता हूं को सारी वीडियो औरेडी है पबलीक तो इसे हम इसे ही रहने देंगे पिर आती है यह विज्ञ की बात तो विज्ञ की बात में more than विज्ञ की बात में मोड़ देंव आप लोगों कितने गया आई याजे में चेक कर लेता हूं जैसे 5 50 में लिख देता हूं फिप्टी लिखने के बाद में आप मेरे को डन करना है अब देखना आप जितनी जितनी वीडियो होगी मेरी वो सारी वीडियों यहां पे शो होने लगती है तो इसका भी कुछ ज्यादा खास असर नहीं है तो इसके अंदर आप लोग अपने जो यूज़ है वह चेक कर सकते हैं वीडियो की बाद में मैं बात करता हूँ आप लोगों को जो फैड़ वाला जो अप्सान आता है वह यहां पे पले लिस्ट का अगर आप लोगों ने अपने यूटूब के चैनल के उपर पले लिस्ट नहीं बनाई है और अगर आपको नहीं आता है पले लिस्ट बनाना तो आ लिस्ट के उपर जैसे आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोगों को जितनी भी प्ले लिस्ट है आप लोगों ने अपने चैनल के उपर बना रखी होगी वह आप लोगों को सारी की सारी शो हो जाएगी जैसे मैंने बहुत सारी बना रखी है जीमेल से रिलेटेड इस्टाग् बोग जिस भी वीडियो को आप लोग देखना चाते हैं कि कौन शी वीडियो कितनी क्रोव यह तो वो शारी चीज़ां है आप लोग इसके अंदर चेक कर सकते हैं फिर बात आती है फोर्थ नमबर की यहां पर आते हैं कमेंट की सेक्षिन के अपन बात करते हैं कमेंट पर आप लोग जैसे ही कलिक करते हैं तो आज तक के जितने भी मोस्ट रिसेंट जो कमेंट हुए हैं वह आप लोगों को शियो हो जाएंगे इसके अंदर देख सकते हैं आ और यहां से अगर आप लोग ऊपर देखेंगे तो पब्लिस का जो उप्शन है यहां से में जो इस पे हिंद और रिव्यू पर अगर में देख करता हूं तो आप लोगों कुछ है और जो लास्ट वाला जो उप्शन बसता है यूटूब स्टोडियों के अंदर एनलिशस का ज क्रीज हुए हैं सारे आप लोग देख सकते हैं और निचे जिस भी वीडियो पर आप लोग किस वीडियो पर ज्यदा ओडीन शाय थो वह भी आप लोग ओर के अंदर छेक कर सकते हैं ओवर्व्यू के बाद में ओप्शन आता है रिच का इसके अंदर आप लोग जो भी आपने लाश्ट 28 मंदर के अंदर अपने चैनल के ऊपर जो प्रोग्रेस की है जैसे इंप्रेशन क्लिक हो गया है जो ट्रेफिक सोर्स होता है वो आपका ट्रेफिक कहां से आता है यूटू वीडियो है उसके उपर ओडियेंस वो का से आती है वो भी आप लोग इसके अंदर चेक कर सकते हैं रिच के अंदर जो लाश्ट वाले जो ओप्शन आते हैं उसके अंदर आप लोगों के जो चैनल के उपर जो प्रोग्रेस होती है वह है मैं बता दूँ आपको कि इसके अं है और कौन सी वीडियो की है ईसने आपका यूटूब पे ज्यादा सर्च किया है और किस वीडियो पर ज्यादा शॉल आए है और किस प्लेट फरम चे सारी चीज आप लोगों को यूटूब स्टूडियो का जो जो रिच का जो उप्सन है उसके अंदर देखने को मिलती है और जो रिच्च का जो ओप्शन है उसके दुआरा आप लोग अपनी एक पर्टेख वीडियो की या पिर प्रेटिकुलर वीडियो की आप लोग जो इसका जो रिबीउ वेड़ कर सकते हैं इसे option के दौरा उसके बाद में बात करता हूँ मैं इंगेजमेंट की तो इसके अंदर जो total last month के अंदर आपके चैनल के उपर जो टाइब पिरेड होता है वो शो होता है और जो टॉप जो प्लेलिस्ट होती है आपके चैनल के उपर उसके उपर कौन से प् है वो सबी चीजें इंगेजमेंट के अंदर शो होती है और नीचे प्लेलिस्ट के नीचे option आता है टोप कार्ड का जिसके अंदर आपको option मिलता है कि आप अपनी वीडियो का जो इंगेज होती है कि कौन से जो केटेगरी के जो व्यक्ति है उन्होंने आपकी वीडियो को व उपर और जो आपके चैनल के उपर जो वीडियो होती है वो कौन सी एज लिमिट के जो ओडियेंस अब है ज्यादा वहत करती है तो यह भी आप लोग यूटूब स्टोडियो के माद्य में से पता कर सकते हैं और उसके नीचे option आता है टोप जो ग्राफिक्स जो यहां पर इ हैं वीडियो देखते यह फिर कोई एसी वीडियो देखते जिसके अंदर नीचे सब्टाइटल एंगलिज के अंदर तो वह यहां चीज हों कि आप लोग अपने वीडियो की चेट चाहते हैं तो सब्क्राइब में जो आपास जो होस्टाइब संब्राइब आप साइब्र द आपकी जो वीडियो को बोच करते हैं सब्क्राइब किये हुए ओडियंच या फिर नोट सब्क्राइब वह भी आपर दिखाया YouTube Studio का यूज हमें लोग अपनी वीडियो के ओपर थम्नेल टेग और डिस्क्रिप्शन को इडिट करने के लिए यूज करते हैं क्योंकि यह बहुती बेनिफिट रहता है अपनी वीडियो के लिए तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों यह वीडियो आप लोगों बहुत अच्छी लगी हो अगर आप लोगों यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर करें और ऐसी और वीडियो देखने के लिए मेरे YouTube चैनल के बेल आइकन को प्रेस करे ताकि जब भी नेक्स्ट वीडियो डालू तो आप लोगों को वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके